हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्लास फर्स्ट के सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ के वीक नंबर 25 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है MEANS OF COMMUNICATION. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, which of the following means of communication is are there in your home. बच्चों, आपके घर में इनमें से कौन से संचार के साधन हैं? तो बच्चों यहाँ पर है mobile phone, television, radio and newspaper. तो बच्चों, जैसे कि मेरे घर में ये सभी हैं, तो यहाँ पर सभी पर सही का निशान लगाया गया है। तो बच्चों, आपके घर में जो भी MEANS OF COMMUNICATION है इनमें से, तो आप उस पर सही का निशान लगाएंगे। अब है बच्चों question number two, by which the following means of communication you can see and hear the message. बच्चों, आप किस संचार के साधन से संदेश को सुन सकते हैं और देख भी सकते हैं? तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन में दिए गए हैं टेलीफोन, रेडियो और टेलीविज़न। तो बच्चों, हम टेलीविज़न से मैसेज को सुन भी सकते हैं और देख भी सकते हैं। तो बच्चों इस पर सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है draw the given picture and colour it. बच्चों यहाँ पर जो पिक्चर दी गई है इसे आप ड्रॉ करेंगे, बनाएंगे और इसमें कलर फिल करेंगे। तो बच्चों ये है टेलीविज़न की पिक्चर, आप सभी इसे बनाएंगे और इसमें सुंदर से रंग भरेंगे। लाइफ स्किल, वॉशिंग हैंड्स, हाथ धोना। स्टेप फर्स्ट है अप्रोच सिंक, सिंक के पास पहुंचे। Approach the sink for hand washing, it means हाथ धोने के लिए सिंक के पास जाएं। स्टेप टू क्या है, अप्लाई सोप ऑन हैंड्स, हाथों पर साबुन लगाएं। Find the soap and rub it on top and bottom of hands, साबुन लेकर साबुन को अपने हाथों पर ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ दोनों साइड लगाएं। एंड इन बिटवीन फिंगर्स, और उंगलियों के बीच में, और फिर बच्चों उसे रब करें, रगड़ें। Count to thirty before proceeding to the next step, और अगले स्टेप पर जाने से पहले तीस तक गिनें। इट मीन्स इतने टाइम तक आपको अपने हाथों को रब करना है साबुन से। स्टेप थ्री है रिंसिंग हैंड्स। अब बच्चों आपको अपने हाथ धोने हैं। रब हैंड्स टुगेदर, दोनों हाथों को रब करें, रगड़ें। एंड इन बिटवीन फिंगर्स, और उंगलियों के बीच में। अंडर द रनिंग वाटर, किसके नीचे, जो पानी चल रहा है, बहते हुए पानी में धोएं। Until all the soap has been removed from hands, जब तक कि साबुन आपके हाथों से हट ना जाए। स्टेप फोर में क्या करना है, ड्राइंग हैंड्स, हाथों को सुखाना। Shakes hands off in sink and then dry with nearby towels और पेपर। बच्चों सिंक में हाथों को धोएं और फिर सुखा लें उन्हें, और किसी जो पास में पेपर है या टॉवल है, तौलिया है, उससे पोंछ लें।
संस्कारशाला। The beautiful thing about learning is, सीखने की सबसे सुंदर बात, सबसे अच्छी बात यह है that no one can take it away from you, कि आपसे इसे कोई नहीं ले सकता है। फूड एंड ड्रिंक में आज आप क्या लेंगे? Always heat your food before you eat in winter. सर्दियों में खाने से पहले अपने भोजन को गर्म करें। एक्टिविटी, ड्रॉ और post list of 5 things you eat frequently in winter. सर्दियों में आप जो भी चीज़ें खाते हैं, आप बच्चों उनमें से 5 चीज़ों की एक लिस्ट बनाएंगे और उनकी पिक्चर ड्रॉ करेंगे और उसे पेस्ट करेंगे। Game, play word building of eatable items. बच्चे जो खाने वाले पदार्थ होते हैं, आइटम होते हैं, आप उनके नाम की क्या बनाना है आपको, वर्ड बिल्डिंग वाला गेम खेलना है, उनके नाम जो है बोलने हैं with the last letter of the word. अब बच्चे जो वर्ड है उसका लास्ट लेटर है, start with the word tomato. तो बच्चों आपको प्रत्येक वर्ड में क्या करना है, जो लास्ट लेटर है उससे न्यू वर्ड बनाना है और आपको शुरुआत करनी है टमाटो वर्ड से। Daily routine, include the following habits in your daily routine. दी गई हैबिट्स को आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे, शामिल करेंगे। Begin your day by greeting your parents. अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day. दिन में 2 बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet, और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और नियमित रूप से अपने हाथों को धोएं। Complete your homework on time, और अपना कार्य समय से करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.